महीं दूसी तरफ किसानों के भारत बंद पर प्रियंका गांधी वाजरा का ट्वीट भी सामने आ गया है प्रियंका गांधी ने कहा है कि पूरा हिंदुस्तान किसानों के साथ है किसानों के खेत और फसल पर कबजा कराना चाहती है बीजेपी खरपपती दोस्तों का कबजा कराने को आतूर है बीजेपी तो सीधे तोर से प्रियंका गांधी ने भी पार्टी जंता पार्टी पर हमला बोला है उन्हों है कि पूरा हिंदूस्टान जो है वो किसानों के साथ है और किसाने खेट और फसल पर बी जेपी कब्जा कराना चाहती है. तीन जररई कानून के खलाफ पूरे मिल्क में आज ए法जाजी मुझा किया जा रहा है. किसान मुर्चा ने भारत बंद बुलाया है जिसकी कई पार्टियों ने हिमायत की है आज भारत बंद पर कॉंग्रेस के साबिख सद्र और रुकने पालियमन राहूल गांधी ने भी ट्वेट करके अपनी राय दी है और भारत बंद की हिमायत की है साथी राहूल गांधी ने किसान आंदोलन को गेर मुतशद्द सत्याग्रे बताया है राहूल गांधी ने ट्वीट किया है हम आपको राहूल गांधी का ट्वीट दिखा रहे हैं किसानों का गेर मुतशद्द सत्याग्रे आज भी अखंड है ये लिखाए राहूल गांदी ने साथ उन्हों लिखाए कि लेकिन इस तहसाल करने वाली सरकार को ये नहीं पसंद है इसलिए आज भारत बंद है साथ ही उन्होंने हैश्टेक दिया है I Stand With Farmers तो राहूल गांदी का ट्वीट हम आपको दिखा रहे हैं कह रहे हैं किसानों का जो आंदोलन है उसको खुला समर्थन हासिल है कॉंग्रेस पार्टी का और लगातार किसानों की जो कुछ भी मांगे हैं वो यहीं उमीद करते हैं को उनको माना जाए और उन्होंने हैश्टेक भी दिया है I stand with farmers तो राहूल गांदी का ये ट्वीट आज जब किसान बड़ी तादात में आंदोलन कर रहे हैं और साथ ही उन्होंने भारत बंद भी बुलाया है उसको और इसी के मदे नजर राहूल गांदी का ट्वीट भी सामने आया था और अखिलेश यादव का ट्वी में हम आपको लगातार राहूल गांदी का ट्वीट दिखा रहे हैं और किसानों का भारत बंद जो है तीन क्रशी कानूनों के खिलाफ बुलाया गया है दिल्ली बॉर्डर के सभी रास्तों पर किसान धरले पर बैठे हुए हैं आंदोलन वाली जगा पर गाउं से किसानों क नहीं बुलाया जाएगा अपने अपने अलाके में एतजाज करेंगे किसान ये खास चीज़े आज देखने को बिल रही हैं वही घाजिपूर बॉर्डर पर बैठे किसान एनेच चौबिस और एनेच नौ पर ट्रैफिक जाम जो हो लग गया है सेंट किसान मोड़चा की 40 त भारत बंद है उसी के मदे नजर कई ऐसे जो रास्ते हैं उनको बंद भी किया गया है और कई ऐसे रास्ते हैं जिनको डाइवर्ड भी किया गया है ताकि आम जनता को किसी भी तरह से परिशानी ना हो क्योंकि हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से किसान जो हैं वो प्रदर्श किया है सरकारी और प्राइवेट डफ्तर बंद रहेंगे तालीमी इदारे भी बंद रहेंगे पहें दुकाने जो हैं उनको भी बंद रखने का हुक में जारी किया गया है किसानों के ओर से ओर शामिल हैं दुकाने शामिल हैं इंडस्ट्रीज शामिल हैं इसके अलावा सरकारी और प्राइवेट दफ्तर शामिल हैं और तिजारती इधारे जो हैं वो भी इसमें शामिल है तो चाहे तिजारती इधारे हो या तालीमी इधारे हो या दुकाने इंडस्ट्रीज सभी को बंद नहीं रखने का ऐलान किया है, ये भी आपको जान लेना चाहिए कि क्या क्या खुला रहेगा, अस्पताल खुले रहेंगे आज। वो खुले रहेंगे, एम्बूलेंस खिदमात भी आज खुली रहेंगी, ये बंद नहीं की जाएंगे, इसके लावा राहत और बचाओ का काम जो है वो भी जारी रहेगा, इमर्जनसी खिदमात देने वाले इदारे भी खुले रहेंगे, इनको बंद नहीं रखा जाएगा, तो ये वो खास इदारे जो कि आज खुले रहेंगे जिन में अस्पताल चामिल हैं, मेडिकल चामिल हैं, एम्बुलेंस खितमात, राहत और बचाओ का काम करने वाले जितनी भी तनसीमे हैं और इमर्जनसी खितमात देने वाले इदारे ये तमाम वो चीजे हैं जो कि खुली आज बंद नहीं रहेंगी इसके अलावा जो प्राइवेट और सरकारी दफ्तर हैं उनको खासतोर से बंद रखने का एलान जारी किया गया है किसानों की और से और सयूत किसान मोर्चा जो है उसमें खासतोर से यहां जारी कर दिये हैं कि आज कौन कौन सी चीजे खुली और कौन सी बन रहेंगी